हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं क्रिस्पी एंड करारे पुदीने के पकौड़े। फ्रेंड्स, ये जो पकौड़े होते हैं ये बहुत ही क्रंची होते हैं, करारे होते हैं और पुदीने का जो माइल्ड टेस्ट होता है ना वो बहुत ही शानदार होता है। तो तैयार हैं आप सब रेसिपी के लिए? तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, कुछ इस तरीके से आज हम पुदीने के करारे पकौड़े बनाएंगे। इवनिंग स्नैक में ये बहुत ही शानदार रेसिपी है। आप इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं, गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं। पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं आलू। तो यहाँ पे मैंने आलू को कुछ इतने छोटे साइज़ में कट करके लिया है गाइस। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ के आलू को इतने छोटे-छोटे पीसेस में कट करके लिया है। ध्यान रखना गाइस, आपने भी इतने छोटे ही पीसेस करना है। चाहें तो आलू के साथ प्याज भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे आज प्याज का यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो बिल्कुल ऐड कर सकते हैं। मसालों में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच साबुत धना, आधी छोटी चम्मच सौंफ, थोड़ी सी लाल मिर्च और हरी मिर्च बारीक कटी हुई। तो यहाँ पे हमारी सारी चीज़ें तैयार हैं और अब बारी आती है पुदीना, जिसके हम पकौड़े बना रहे हैं। तो पुदीने को हमने यहाँ पे साफ़ करके लेना है, अच्छी तरह से वॉश करके लेना है गाइस। पुदीने को हमने कट नहीं करना है, इसे ऐसे ही लेना है गाइस। तो आप पुदीने को अच्छे से साफ़ करें, इसे वॉश करें, उसके बाद आप इसे यूज़ करें। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हमने लेना है एक बाउल और अब हमने लेना है सूजी। आज हम सूजी से पकौड़े बनाएंगे गाइस। तो मैंने यहाँ पे सूजी जो है वो बारीक वाली ली है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी गाइस। यहाँ पे मैं डेढ़ कप सूजी लूँगी गाइस। तो एक कप मैंने सूजी डाल दी है और आधा कप सूजी मैं यहाँ पे और डाल दूँगी। साथ ही साथ हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसे हमने पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखना है ताकि सूजी जो है वो फूल जाए। तो इसे हम क्या करेंगे, पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट बाद जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, ये जो सूजी है फूल चुकी है, थिकन हो गई है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, सूजी जो है वो अच्छी तरह से फूल चुकी है। तो सूजी हमारी तैयार है गाइस। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गाइस, पकौड़े बनाने के लिए मुझे ये जो बाउल है वो छोटा लग रहा है, इसलिए मैं क्या करूँगी, बड़े बाउल में इस सूजी को कन्वर्ट कर लूँगी। आप चाहें तो पहले से बड़े बाउल का ही यूज़ करें। और अब हम इसमें डालेंगे ये बारीक कटे हुए आलू। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप आलू के साथ प्याज भी डाल सकते हैं या फिर कोई और वेजीज भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। और अब बारी आती है इसमें पुदीना डालने की। तो पुदीने को हमने ऐसे ही डालना है गाइस, हमने इसे काटना नहीं है। हम इसे हाथ से थोड़ा सा तोड़ लेंगे। तो जैसा कि हम हाथ से इसे हल्का सा तोड़ लेंगे, जो बड़ी-बड़ी पत्तियां हैं सिर्फ इनको, बस, बाकी हमें कुछ नहीं करना। और अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च।
साबुत धनिया, आधी छोटी चम्मच सौंफ। साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसी के साथ साथ हम डालेंगे काला नमक। काला नमक आप ज़रूर डालिएगा, इसे स्किप नहीं कीजिएगा। और अब बारी आती है salt as per your taste. पुदीने का टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें डालेंगे शुगर। तो यहाँ पे आपने एक चम्मच शुगर डालनी है, जितनी मैं डाल रही हूँ आप ध्यान रखिएगा, इससे ज़्यादा शुगर नहीं डालनी, नहीं तो बहुत मीठे पकौड़े हो जाएंगे। और साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा, जिसे खाने वाला सोडा भी कहा जाता है। तो थोड़ा सा हम इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे, लगभग लगभग दो चुटकी हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए गाइस, पानी थोड़ा थोड़ा करके डालें, एकदम से सारा पानी नहीं डालना है। तो ये देखिए गाइस, हमारा ये जो बैटर है वो तैयार है। कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हमने पकौड़े के लिए रखनी है। हमारा ये जो बैटर है वो तैयार है और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम फटाफट से पकौड़े फ्राई कर लेते हैं। तो हमने इन पकौड़ों को हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना होता है गाइस। तो इस तरह से हम पकौड़ों को वन बाय वन डाल देंगे कढ़ाई के अंदर। ध्यान रखें गाइस, फ्लेम को लो या मीडियम ना रखें, फ्लेम को हाई रखें और हाई फ्लेम पे फ्राई करें। तो इन्हें हम अच्छी तरह से पलटते रहेंगे और फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और साथ ही साथ ऐसी ही शानदार शानदार रेसिपीज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो पलटते रहेंगे और फ्राई करते रहेंगे। जैसे ही ये गोल्डन हो जाएंगे हम इन्हें निकाल लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, हमारे जो पकौड़े हैं वो गोल्डन हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इन्हें फ्राई होने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये जल्दी फ्राई हो जाते हैं। बहुत ही शानदार पकौड़े बनते हैं, बहुत ही करारे पकौड़े बनते हैं गाइस, आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। यहाँ पे हमारे पुदीने पकौड़े बनके तैयार हैं, बहुत ही करारे बनते हैं और टेस्ट जो है ना वो बहुत लाजवाब आता है। एक बार आप बनाइएगा गाइस, आपको बहुत पसंद आएंगे। मिलते हैं हम ऐसे ही शानदार शानदार रेसिपीज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। I am Shivani, thanks for watching.